दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel to the core में। हम लेकर आते हैं आपके लिए इंफॉर्मेशनल और एजुकेशनल वीडियोज और आज हम डिस्कस करेंगे bats के बारे में। bats की क्या क्या क्वालिटीज़ होती हैं, कैसे bats जो होते हैं वो बाकी सारे स्पेसीज से अलग होते हैं। एक अकेला बैट जो होता है वो पूरी स्पेसीज के लिए कितना ख़तरनाक हो सकता है और bats से हमें क्या क्या फ़ायदे हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि bats के जो habitats होते हैं वो क्या-क्या होते हैं। तो bats जो होते हैं वो ऑलमोस्ट हर जगह पाए जाते हैं। सबअर्बन सिटीज़ में या डिजर्ट्स में, खंडहरों में भी पाए जाते हैं, जंगलों में पाए जाते हैं। अच्छा, जैसे इंडिया में सांपों को बहुत ही मिस्टीरियस माना जाता है, जैसे कि नागमणि हो गया या इच्छाधारी नाग हो गया। बहुत सारी मिस्ट्रीज होती हैं सांपों को लेकर, बहुत सारी बातचीत होती हैं, अफवाहें होती हैं और ना जाने क्या-क्या अफवाहें होती हैं जिस पर भरोसा करना भी मुश्किल होता है। ठीक वैसे ही यूएस में bats को काफ़ी हॉरर टाइप का माना जाता है। इनको ज़्यादातर हॉरर स्टोरीज में दिखाया जाता है, वैम्पायर या हॉन्टेड हाउसेस से जोड़कर देखा जाता है। अब देखते हैं कि bats जो होते हैं वो बाकी स्पेसीज से डिफरेंट कैसे होते हैं। तो सबसे पहली बात कि bats जो होते हैं वो एक मैमल्स होते हैं और यही ओनली मैमल्स हैं जो फ्लाई कर सकते हैं, यानी कि उड़ सकते हैं। इनका लाइफ स्पैन जो होता है कुछ स्पेसीज का, bats के अंदर जो कुछ स्पेसीज होती हैं उनका लाइफ स्पैन थर्टी इयर्स तक का होता है। थर्टी इयर्स, तीस साल मतलब काफ़ी लंबा लाइफ स्पैन है। अगर साइज़ की बात करें तो एक इंच से लेकर पंख फैलाकर एक मीटर तक का हो सकता है एक बैट। इतने साइज़ में इतना वेरिएशन हो जा, हो सकता है। और सबसे अजीब बात यह होती है कि ये जो bats होते हैं ये बहुत सारे viruses के होस्ट होते हैं, यानी कि बहुत सारे वायरस के चलते फिरते दुकान या फिर चलते फिरते मॉल बोल सकते हैं आप दोस्तों, होते हैं ये। अभी तक जो viruses हम जान पाए हैं जो bats होस्ट करते हैं उनमें से रैबीज़ हैं, हेंड्रा, मार्बर्ग, इबोला, निपाह और कोरोना, ये सब viruses हैं जो अभी तक हम जान पाए हैं। और ये जो viruses हैं इनमें से कुछ वायरस जो हैं उनका अभी तक वैक्सीन नहीं है, बस पेशेंट के इम्यून सिस्टम ही इन वायरस से लड़ते हैं और डॉक्टर जो होते हैं वो उनको सपोर्टिव ट्रीटमेंट प्रोवाइड करते हैं। इनमें से कुछ वायरस जो हैं वो इतने ख़तरनाक हैं कि इनसे जितने भी नंबर ऑफ पर्सन्स इन्फेक्ट होंगे उनमें से नाइन्टी परसेंट लोगों की डेथ हो सकती है। अच्छा, एक दूसरी स्पेसीज होती है जो इस bats की तरह ही बहुत सारे वायरस को होस्ट करती हैं, वो होते हैं रोडेंट्स। उनके अंदर भी काफ़ी वायरस को होस्ट करने की क्षमता होती है।
रोडेंट्स जहाँ पे 179 वायरस को होस्ट करते हैं, bats वहीं 137 वायरस को होस्ट करते हैं। रोडेंट्स में जो 179 वायरस होते हैं उनमें से 68 वायरस जो होते हैं वो जूनोटिक होते हैं, जबकि bats के 137 वायरस में से 61 जूनोटिक होते हैं। अब एक चीज़ मन में आ रही होगी कि ये जूनोटिक वायरस क्या होते हैं। तो वैसे वायरस जो एक स्पेसीज से दूसरे स्पेसीज में ट्रांसफ़र या ट्रांसमिट किए जा सके उनको जूनोटिक वायरस बोलते हैं। जैसे कि बैट से किसी दूसरे एनिमल में फैल गया, किसी दूसरे एनिमल से किसी तीसरे एनिमल में फैल गया, फिर उससे किसी और एनिमल में फैल गया, ह्यूमन बींग्स में फैल गया। तो इस तरह से जो दूसरे स्पेसीज में फैलते जाता है उसको जूनोटिक वायरस बोलते हैं। अब एक चीज़ आ रही होगी दिमाग में कि वायरसेस जो होते हैं वो सिर्फ दूसरे जानवर के लिए deadly क्यों होते हैं, bats को तो इनसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो इसको लेकर अलग-अलग साइंटिस्ट्स ने अलग-अलग थ्योरीज दी हैं। आइए जानते हैं उन थ्योरीज को। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं कि इसका एक कारण यह भी हो सकता है कि bats की जो फ्लाइंग एबिलिटी होती है वो बहुत अच्छी होती है और जब फ्लाई करते हैं तो बहुत सारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और बहुत सारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट या यूटिलाइजेशन के कारण बहुत सारा वेस्ट प्रोड्यूस होता है। इसके कारण वो अपने डीएनए को डैमेज होने से बचा पाते हैं। bats की जो डिफेंस मैकेनिज्म सिस्टम होती है ना वो बहुत ही बढ़िया होती है और उसको टाइम टू टाइम ये इवॉल्व करते रहते हैं, अपने डिफेंस मैकेनिज्म सिस्टम को टाइम टू टाइम स्ट्रॉन्ग करते रहते हैं। अच्छा, कुछ दूसरे रिसर्चर्स जो हैं वो भी सेम बात बोलते हैं कि जो इनकी फ्लाइंग कैपेबिलिटी है एक कारण वो होती है कि इनको वायरस इफेक्ट नहीं कर पाते हैं, क्योंकि bats जब फ्लाई करते हैं तो इनका इंटरनल बॉडी टेम्परेचर जो होता है 40 डिग्री सेल्सियस यानी कि 104 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है। बहुत सारे वायरस जो होते हैं वो उस टेम्परेचर पे सर्वाइव ही नहीं कर पाते हैं या यह टेम्परेचर उनके लिए आइडियल ही नहीं होता है। तो इस तरह से bats अपने आप को सेफ रख पाते हैं इन वायरसेस से। लेकिन ये क्वेश्चन ये भी आता है कि चलो ये जो होते हैं वायरस ये bats को यहाँ तक कि बीमार भी नहीं कर पाते हैं, ये सिक भी नहीं हो पाते हैं इन वायरसेस के कारण। तो इसका आंसर फाइनली पेंग झो जो कि एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं उन्होंने दिया एक जर्नल में। उस जर्नल में इन्होंने बताया कि bats के पास जो इम्यून पाथवे होता है, एंटीवायरल इम्यून पाथवे, जिसको बोलते हैं स्टिंग इन्फेरोन पाथवे, इसके कारण इनका डिफेंस मैकेनिज्म इतना स्ट्रांग हुआ रहता है कि इनको कुछ फर्क नहीं पड़ता। दूसरी तरफ बाकी सारे स्पेसीज को देखें या ह्यूमन बींग्स को देखें, इसका जो सिस्टम होता है यह उतना स्ट्रांग नहीं होता है और जो भी वायरस ह्यूमन बींग्स पे अटैक करते हैं वो क्या करते हैं कि सीधे इम्यून सिस्टम को वीक करते हैं और इम्यून सिस्टम के वीक होने के कारण जो दूसरे पैथोजेनिक वायरसेस होते हैं वो बीमारियों को ट्रिगर कर देते हैं। दूसरी तरफ से कहें तो जो भी स्टिंग पाथवे होता है ह्यूमन बींग्स में वो ऑटो इम्यून डिजीज से लिंक्ड होता है, यानी कि पहले वायरस अटैक करता है, उसके बाद इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है ह्यूमन बींग्स का, और उसके बाद ये होता है कि जो अदर पैथोजेनिक वायरसेस होते हैं उसके कारण और बीमारियां होती हैं और वो बीमारियां जो होती हैं वो घातक होती हैं ह्यूमन बींग्स के लिए। अब जानते हैं कि जो ये हाल के दिनों में सुनने को मिल रहा है या फिर कुछ सालों से ये काफ़ी बढ़ गया है कि वायरसेस फैलने लगे हैं। तो इसका मेन रीज़न ये है कि इंसान अब उन एरियाज़ में इंटरफेयर करने लगा है जहाँ पे bats नेचुरली पाए जाते हैं और इसी कारण से bats के साथ इंसानों का कांटेक्ट में आने का खतरा भी बढ़ गया है। एग्जाम्पल के लिए देखें तो मलेशिया में जो कमर्शियल पिग फार्म्स को स्टार्ट किया गया था तो वहाँ उनको एस्टेब्लिश किया गया था उस एरिया में जहाँ bats ऑलरेडी रहते थे, जिसके कारण सबसे पहले जो आउटब्रेक हुआ था निपाह वायरस का, तो सबसे पहले पिग्स के थ्रू स्टार्ट हुआ था, फिर ह्यूमंस में आया था। तो इस तरह से ह्यूमंस ज़्यादा इंटरफेयर कर रहे हैं उनके नेचुरल habitats में और कॉन्टेक्ट का खतरा बढ़ रहा है। तो ये एक सिंपल सा रीज़न है कि ये सब चीज़ें देखने को मिल रही हैं। अब देखते हैं कि bats जो होते हैं वो अपना शिकार कैसे करते हैं। तो bats अल्ट्रासोनिक वेव्स प्रोड्यूस करते हैं या एमिट करते हैं, और वो जो अल्ट्रासोनिक वेव्स होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी हाई होती है। अल्ट्रासोनिक वेव्स होते हैं उनकी जो साउंड होती है वो ऑब्जेक्ट को हिट करती है और इको प्रोड्यूस होता है, और इको फिर वापस आता है बैट तक, और बैट फिर उस इको की हेल्प से अपने शिकार को तलाश करने में सक्सेसफुल होता है। अब एक मज़ेदार बात यह भी है कि जो bats होते हैं वो इको से ना सिर्फ अपने शिकार की तलाश कर सकते हैं, बल्कि उस साउंड की मदद से वो ये भी जान सकते हैं जो ऑब्जेक्ट है जिसको अल्ट्रासोनिक वेव ने हिट किया है उसकी आइडेंटिटी क्या हो सकती है, उसका शेप, साइज और टेक्सचर कैसा हो सकता है, यह भी पता लगा लेते हैं। वो ऑब्जेक्ट कितना टाइनी है या फिर कितना बड़ा है ये भी पता लगा लेते हैं। और इस तरह से रात के अंधेरे में भी bats सक्सेसफुली अपने भोजन की तलाश कर पाते हैं। अब जानते हैं कि bats के बेनिफिट्स क्या क्या हैं। तो bats के कुछ स्पेसीज जो होते हैं वो नाइट में फ्लाई करते हैं और insects को खाते हैं, इंक्लूडिंग मॉस्क्यूटोज। तो इस तरह से जो इकोसिस्टम है उसमें बैलेंस बना रहता है। और bats के कुछ स्पेसीज जो होते हैं वो पॉलिनेशन में काफ़ी हेल्पफुल होते हैं। कुछ स्पेसीज तो क्रिटिकल पॉलिनेटर होते हैं, मतलब कि अगर कोई स्पेशल फ्रूट के पेड़ वगैरह हैं तो उनके फ्लावर में पॉलिनेशन के लिए सिर्फ बैट ही सक्सेसफुली उनको पॉलिनेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हमने जाना bats के बारे में इतना कुछ, और हम आगे भी ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आते रहेंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपसे मिस ना हो। Thanks for watching.